राम राम किसान भाइयों, NKY farmer channel पर आप सभी का स्वागत अभिनंदन है। किसान साथियों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे हमारी गेहूं की फसल 70 से 90 दिन के बीच की हो जाती है, तब हमें अपने गेहूं की फसल की इस अवस्था पर कौन-कौन से ज़रूरी काम करने होते हैं ताकि हम अपनी गेहूं की फसल से अधिक से अधिक पैदावार ले सके। इस अवस्था पर ऐसे कौन-कौन से कार्य करें जिससे हमारी गेहूं की बालियां मोटी व लंबी बने, बालियों में दाना भराव अच्छे से हो, दाना मोटा चमकदार बने। Gehu ki growth बढ़ाने के लिए हमें कौन-कौन सी खादों का इस्तेमाल करना चाहिए। किसान साथियों, अगर आपकी गेहूं की फसल 70 दिन की हो गई है या इससे ऊपर 100 दिन के आसपास होने वाली है तो इस वीडियो को अंत तक पूरा अवश्य देखना। यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, सबसे पहले बात करेंगे, अगर आपके गेहूं की फसल 70 दिन की या इसके आसपास की हो चुकी है तो आपको क्या करना है। किसान भाइयों, इस समय आपको अपनी गेहूं की फसल में खेत की मिट्टी में नमी बनाकर रखनी है। आने वाले समय में हमारी गेहूं की फसल गबोट अवस्था में आ जाती है। इस समय पर गेहूं में बालियां बननी शुरू हो जाती है, तो इस अवस्था पर आपको सिंचाई पर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक हो जाता है। जब आपकी फसल गबोट अवस्था यानी 75 से 80-90 दिनों पर जब आपकी गेहूं की बालियों में दाना भराव अच्छे से नहीं हो पाता है, तब तक आपको गेहूं की फसल में नमी की कमी नहीं होने देनी है। किसान साथियों, गेहूं की इस अवस्था पर हमें कोई भी खाद छिड़काव विधि से नहीं डालना चाहिए, क्योंकि इस समय दी गई खाद हमारे पौधों को अच्छे से नहीं मिल पाती है। इस अवस्था पर हम जो भी खाद अपनी फसल को देंगे उन खादों को स्प्रे के माध्यम से ही देंगे, ताकि हमारा सारा खाद पौधों को तुरंत सीधा मिल जाए। स्प्रे के माध्यम से पौधे खादों को तुरंत ग्रहण कर लेते हैं। किसान साथियों, इस समय पर सबसे पहले 12% वाली जिंक का स्प्रे हमें करना है। 12% वाली जिंक आप 100 ग्राम ले ले और इस 12% जिंक का छिड़काव एक एकड़ खेत में कर सकते हैं। इससे आपके गेहूं की फसल में हरापन आएगा और जिन पौधों की ग्रोथ रुकी हुई है उन पौधों की अच्छे से बढ़वार हो जाएगी। इसके बाद जब आपकी फसल में गबोट अवस्था दिखाई देने लगे तब इस अवस्था पर आपको एन पी के जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे करना है। इससे किसान साथियों, आपकी गेहूं की बालियां लंबी व मोटी निकलेगी और आपको उत्पादन भी अधिक मिलेगा। एन पी के जीरो बावन चौंतीस में बावन परसेंट फास्फोरस होता है और चौंतीस परसेंट पोटेशियम होता है। किसान साथियों, फास्फोरस आपकी गेहूं की बालियों का विकास करने में सहायता करेगा, पौधों के तनों को मजबूत करेगा, बालियों की लंबाई बढ़ाएगा, बालियों को मोटा होने में मदद करेगा।
यह गेहूं की फसल में पैदावार में वृद्धि करेगा और पैदावार की गुणवत्ता में सुधार करेगा। दाने मोटे व चमकदार बनेंगे। दानों के पकने की गुणवत्ता में सुधार करेगा। दानों के आकार को बढ़ाता है। यह आपके गेहूं के पौधों पर पाउडर और डाउनी मिल्ड्यू को भी नियंत्रित करता है। किसान साथियों, गबोट अवस्था पर हमें जीरो बावन चौंतीस का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। बात करें इसकी डोज की तो आप एक एकड़ में एक से डेढ़ किलो जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे कर सकते हैं। किसान साथियों, जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे करते समय खेत में भरपूर नमी होनी चाहिए। अगर आपके खेत में नमी नहीं है तो आप पहले सिंचाई कर ले, उसके बाद जीरो बावन चौंतीस का स्प्रे करें। किसान साथियों, उम्मीद करते हैं आप इस जानकारी का लाभ अवश्य लेंगे। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को अन्य किसान भाइयों तक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।